हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है परवरिश। मम्मी, मैं ऑफिस के बाद घर आ जाती हूँ, भाभी क्लिनिक से आए उसके पहले निकल जाऊंगी, आपको कुछ दिखाना है। priya ने खुश होते हुए अपनी माँ यमुना को फ़ोन किया। यमुना जी के priya और शोभित दो बच्चे हैं, दोनों की शादी हो चुकी है। महेश जी के आकस्मिक देहांत के बाद यमुना जी ने अपने पति की जगह नौकरी प्राप्त कर ली। ओहदा छोटा सही पर विधवा के लिए आमदनी का जरिया था। उन्होंने काफ़ी संघर्षों से अपने बच्चों को अकेले पाला पोसा। priya बैंक में है तो शोभित इंजीनियर, शोभित की पत्नी महिमा डॉक्टर है। दरवाजे की घंटी बजी, यमुना जी ने दरवाज़ा खोला। priya ने माँ को गले लगाया। priya के हाथ में बहुत सारे शॉपिंग बैग्स थे। देखो मम्मी, मेरी बैंकॉक से की हुई शॉपिंग। priya ने ड्रेसेस और ज्वेलरी दिखानी शुरू की। यमुना जी ने हिचकिचाते हुए पूछा, महिमा के लिए कुछ नहीं लाई? priya की शक्ल उतर गई। मम्मी, आपको सिर्फ भाभी की लगी रहती है। आप दुनिया की इकलौती माँ हो जो बेटी से ज़्यादा बहू को प्यार करती हो। विदेश से जितना सामान ज़्यादा लाओगे प्लेन में, उसका लाने का अलग किराया देना होता है। priya अपने बैग में सामान फिर भरने लगी। यमुना जी ने अपनी अलमारी खोली, उसमें से एक ज्वेलरी का बॉक्स निकाला। priya के बॉक्स खोलते ही आंखें चमक गईं। वाह मम्मी, ये कब खरीदा? ये तो बहुत सुंदर है। priya अपने गले से लगा आईने में देखने लगी। यमुना जी ने priya के हाथ से लेकर नेकलेस अपने गले में लगाकर कहा, ये मेरी बहू मेरे लिए अमेरिका से लाई। यमुना जी के चेहरे पर एक अलग सी रौनक थी। इस उम्र में मम्मी ये सब तुमको शोभा नहीं देगा। priya ने तंज कसा, ऐसा तुम्हें लगता है पर मेरी बहू को लगता है। एक विधवा माँ के साथ मैं एक औरत भी हूँ। मैंने बच्चों की परवरिश, उनके भविष्य के लिए अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा लगा दिया, जो मेरा फ़र्ज़ भी था। पर अब महिमा के हिसाब से मैं जिम्मेदारियों से मुक्त हूँ। अब मुझे अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशें पूरी करनी चाहिए। मुझे अपने लिए जीना चाहिए। वो मेरे लिए ड्रेस सेलेक्ट करती है, मेरे नए नए हेयर स्टाइल बनाती है, अपनी पार्टीज में मुझे भी ले जाती है। इतना सब कुछ तो मेरी बेटी ने कभी मेरे लिए नहीं किया। अच्छा है, आईना गुजरा हुआ वक्त नहीं बताया करते। मेरा संघर्ष अब खत्म हो चुका है। आज जो आईने के सामने श्रीमती यमुना महेश वर्मा खड़ी हैं, अब वो कोई बेचारी विधवा नहीं, एक आत्मविश्वास से भरी औरत हैं। priya शर्म से पानी पानी हो चुकी थी। आज उसे भाभी के सामने अपना कद काफ़ी छोटा लग रहा था। चुपचाप अपना सामान लेकर वो नज़र झुकाए वहां से जाने लगी। भगवान आप सास बहू का प्यार हमेशा बनाए रखें। इससे ज़्यादा priya कुछ बोल ही नहीं पाई। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।